हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार, गुड मॉर्निंग। आप सभी का आपके अपने चैनल CCC WiFi Study पर बहुत बहुत स्वागत है। तो आप सभी के लिए क्लास रेडी है और आज इस क्लास में हमने आप सभी के लिए 33 मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्नों को शामिल किया है। ये सभी प्रश्न आपके एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट हैं, सो आप सभी इस क्लास को लास्ट तक जरूर देखें। और जो भी बच्चे क्लास में आ चुके हैं आप लोग एक बार शेयर कर दो ताकि और भी बच्चे और भी साथी इस क्लास को ज्वाइन कर पाएँ। बाकी आप सभी अपने मॉक टेस्ट करते रहें। मॉक टेस्ट आप हमारी वेबसाइट www.cccwifistudy.com पर कर सकते हैं। तो आज का सबसे पहला प्रश्न आपको बताना है, बिटकॉइन के फाउंडर कौन हैं? आपको बताना है बिटकॉइन के फाउंडर कौन हैं। और ये क्वेश्चन आपके एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है, सो आप सभी को इसका आंसर आना चाहिए। बिटकॉइन एक क्रिप्टो करेंसी है, ठीक है, जो कि ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी पर आधारित है। इसके फाउंडर कौन है? सतोशी नाकामोटो इसके फाउंडर हैं। याद रखना है सभी बच्चों को, सतोशी नाकामोटो। बिटकॉइन की स्थापना हुई कब, इसे मीन्स कब लॉन्च किया गया? इसे लॉन्च किया गया है 2009 में। ये भी याद रखना है। सतोशी नाकामोटो ने बिटकॉइन की खोज की जिसे 2009 में लॉन्च किया गया। और बिटकॉइन एक क्रिप्टो करेंसी है जो कि ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी पर आधारित है, ठीक है। सुपर स्क्रिप्ट सब स्क्रिप्ट नॉर्मल लेटर से छोटा होता है, यानी कि आपका जो सुपर स्क्रिप्ट है और जो सब स्क्रिप्ट है ये दोनों नॉर्मल जो लेटर होता है उससे छोटा होता है। तो बिल्कुल सही है ऑप्शन पहला यहाँ पे आपको करेक्ट करना है। देखो सुपर स्क्रिप्ट क्या होता है, आप जब कोई लेटर लिखते हैं और यहाँ पर आपने जैसे आप लिखते हैं ना एक्स स्क्वायर, तो स्क्वायर ऊपर की तरफ होता है, फिर वाई स्क्वायर ऊपर की तरफ हो गया, तो इसे कहते हैं सुपर स्क्रिप्ट, बेस लाइन से ऊपर अबव, ठीक है। सब स्क्रिप्ट क्या होता है, जैसे आपको लिखना है H two S O four, तो एच में जो टू लिखेंगे ना नीचे की तरफ लटका करके, तो वो बेस लाइन से नीचे हो जाएगा। तो ये जो बेस लाइन से नीचे हमने सब स्क्रिप्ट लिखा, बेस लाइन से ऊपर हमने सुपर स्क्रिप्ट लगा, ये दोनों जो हमारे लेटर होंगे, जो कैरेक्टर होंगे, ये नॉर्मल लेटर से छोटे होंगे, है ना। ऑब्वियस है कि वो छोटे होंगे, तो बिल्कुल करेक्ट आंसर है यहाँ पर ऑप्शन पहला राइट है। फेसबुक का मालिक कौन है? फेसबुक का मालिक आपको बताना है, यानी कि फेसबुक का संस्थापक कौन है? मार्क जुकरबर्ग, सभी को पता ही होगा। ऑप्शन बी यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा, मार्क जुकरबर्ग। क्वेश्चन देखिएगा, पीटीएम 197 कम्युनिकेशन है, ट्रू फॉल्स में जवाब करो। पीटीएम 197 कम्युनिकेशन है, काफी इंपॉर्टेंट प्रश्न है आप सभी के एग्जाम के लिए। तो यहाँ पर कौन सा करेक्ट जवाब होगा? ट्रू है, ऑप्शन पहला है यहाँ पर, ये ट्रू हो जाएगा। और अगला क्वेश्चन देखिएगा, रिमूव डायरेक्टरी के लिए कौन सी कमांड है? रिमूव डायरेक्टरी के लिए कौन सी कमांड है?
तो यहाँ पर क्या हो जाएगा? R M D I R. Remove directory के लिए कौन सी कमांड है? R M D I R. और डायरेक्टरी को बनाने के लिए एम के डी I R, जिस, जिसका मतलब है मेक डायरेक्टरी। तो ये दोनों इंपॉर्टेंट हैं। बाकी हमने जितने भी लिनक्स यूनिक्स की कमांड हैं वो हमने अपनी वेबसाइट पर भी अपलोड कर दी हैं और इस पर हमने एक अलग से वीडियो भी बनाया है जिसे आप लोग देख सकते हैं, ठीक है। और वेबसाइट पर जितने भी मॉक टेस्ट दिए गए हैं तो आप सभी सभी मॉक टेस्ट कर लेना, क्योंकि सभी इंपॉर्टेंट है। जितना ज़्यादा प्रैक्टिस करोगे, मॉक टेस्ट करोगे, उतना ज़्यादा आपको आपकी एग्जाम में हेल्प मिलेगी, ठीक है। तो जितने ज़्यादा हो सके आपको मॉक टेस्ट करते रहना है। और वहाँ पर जब आप टेस्ट को फिनिश करते हो तो आपने अगर कोई गलत आंसर दिया है उसका जवाब भी आपको दिख जाएगा, करेक्ट आंसर क्या है, और उसको अपनी कॉपी पर नोट डाउन कर सकते हो। जैसे मान लिया आपने तीस प्रश्नों का कोई टेस्ट दिया है तो उसमें जैसे ही आप सबमिट करोगे बाद में आप क्वेश्चन को भी देख सकते हो, जो जो गलत हैं उनको अपनी कॉपी पर लिख सकते हो और आगे के लिए तैयार कर सकते हो। तो इस प्रकार से आपको मॉक टेस्ट हल करने हैं, ठीक है। ऑटो टेक्स्ट के लिए कौन सी शॉर्टकट की इस्तेमाल करते हैं? ऑटो टेक्स्ट के लिए कौन सी शॉर्टकट की होती है? तो करेक्ट जवाब यहाँ पे क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी, कंट्रोल के साथ में एफ थ्री आपको प्रेस करना होता है ऑटो टेक्स्ट के लिए। ऑटो टेक्स्ट का ऑप्शन कहाँ मिलता है, कई बार ये भी पूछ देते हैं किस मेनू में मिलता है। तो देखो जैसे आप लिब्रे ऑफिस राइटर में आते हैं, यहाँ पर आपको मेनू दिखेगा टूल्स, और इस टूल्स मेनू में ही हमें क्या मिलेगा, ऑटो टेक्स्ट का ऑप्शन मिलेगा। ऑटो टेक्स्ट की शॉर्टकट की भी लिखी गई है सामने कंट्रोल एफ थ्री, और ये ऑप्शन में टूल्स मेनू में मिला। देखो टूल्स मेनू काफी इंपॉर्टेंट, यहाँ से कई क्वेश्चन बनते हैं। जैसे स्पेलिंग की शॉर्टकट की बताओ तो स्पेलिंग चेक करने की एफ सेवन होती है। अब कई बार आपसे ऑटोमेटिक स्पेल चेक करने की पूछते हैं तो यहाँ पर शिफ्ट एफ सेवन होती है। और स्पेलिंग और ऑटोमेटिक स्पेल चेक ये सब टूल्स मेनू में ही मिलते हैं, ये भी आपको ध्यान रखना है। फिर कई बार थिसारस की पूछते हैं तो control F seven, control F seven thesaurus की होती है, ठीक है। इसके बाद में वर्ड काउंट का ऑप्शन कहाँ मिलता है, तो वर्ड काउंट का ऑप्शन भी टूल्स मेनू में ही मिलता है, ये भी हमसे अधिकांश पूछते हैं। और ऑटो टेक्स्ट पूछते हैं जो कि कंट्रोल एफ थ्री है। यहाँ पर एक मल मेल मर्ज भी पूछते हैं कि मेल मर्ज का ऑप्शन कहाँ मिलेगा, टूल्स मेनू में ही मिलेगा। मेल मर्ज विजार्ड आप यहाँ देख सकते हैं, ये आपको टूल्स मेनू में ही मिलेगा, ठीक है। बाकी एक्सटेंशन मैनेजर की शॉर्टकट की भी कई बार पूछी गई है, तो एक्सटेंशन मैनेजर की होती है कंट्रोल अल्ट और ई, कंट्रोल अल्ट और ई आपको ध्यान रखना है, ठीक है। बाकी ये आपके मेनूज होते हैं लिब्रे ऑफिस की जो क्लास है, एक प्लेलिस्ट होगी लिब्रे ऑफिस नाम की, जब आप चैनल पर जाएंगे तो वहां पर आपको प्लेलिस्ट देखना है। उस प्लेलिस्ट में हमने आ, ये लिब्रे ऑफिस के सारे क्लास कराए हैं और इनके बारे में बहुत ही विस्तृत आपको जानकारी दी गई है, तो आप उसे देख सकते हैं जिन बच्चों ने ये क्लास नहीं देखे हैं। अगला क्वेश्चन देखिएगा, दो बैंक का आईएफएससी अलग-अलग होगा। दो बैंक हैं उनका आईएफएससी कोड अलग-अलग होगा, सेम नहीं होगा, एक जैसा नहीं होगा, क्या ये सही है?
बिल्कुल सही बात है, दो बैंक का आईएफएससी कोड अलग अलग होगा। और आईएफएससी कोड का मतलब क्या होता है, फुल फॉर्म आप लोग जरा एक बार बताओ मुझे कमेंट बॉक्स में। आईएफएससी का फुल फॉर्म क्या होता है? इंडियन फाइनेंशियल सिस्टम कोड होता है, इंडियन फाइनेंशियल सिस्टम कोड होता है, ठीक है, आईएफएससी कोड। राइटर में फार्मूला बॉक्स की शॉर्टकट की क्या होती है? राइटर में फार्मूला बॉक्स के लिए क्या शॉर्टकट की इस्तेमाल करते हैं? आंसर दीजिएगा। क्वेश्चन नंबर एट आपके सामने है, इसमें कौन सा जवाब होगा? और यहाँ पर सही जवाब हो जाएगा एफ टू। हमने कई बार आपको बताया है राइटर में फार्मूला बार ओपन करने की शॉर्टकट की होती है एफ टू। देखो राइटर में आ चुके हैं, अभी आप देखो कि यहाँ पर कोई भी फार्मूला बार आपको नहीं दिखाई दे रही है, लेकिन जैसे ही हम अपने कीबोर्ड से एफ टू दबाते हैं तो अब आपने देखा यहाँ पर फार्मूला बार आ चुकी है, यहाँ पे टेक्स्ट फॉर्म लिखा हुआ है और ये देखो फंक्शन आपको यहाँ नजर आएंगे, है ना, किस प्रकार के लगाने हैं, और ये फार्मूला बार आपको नजर आएगी। तो ये फार्मूला बार को लाने के लिए हमें एफ टू दबाना होता है। तो आप बोल सकते हैं एफ टू हमारा राइट आंसर है और इसको हमें हटाना है तो फिर से एफ टू दबाना होगा, फार्मूला बार आपकी यहाँ से हट जाएगी, ठीक है। तो ये एफ टू हमारा सही जवाब है। आस्काई का फुल फॉर्म क्या होता है ये बताओ, क्वेश्चन नंबर नाइन में, ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसका फुल फॉर्म आपको पता होना चाहिए। और कई बार पूछते हैं कितने बिट का होता है, तो ये आठ बिट का होता है, याद रखें आठ बिट, पहले सात का था बट अब आठ बिट का होता है। इसका मतलब होता है American standard code for information interchange. S T L की फुल फॉर्म क्या होती है? एस टी एल की फुल फॉर्म क्या होती है? आंसर दीजिएगा जल्दी से। एस टी एल का मतलब क्या होता है? Standard triangle language. Option हमारा पहला राइट है, स्टैंडर्ड ट्रायंगल लैंग्वेज इसका फुल फॉर्म हो जाएगा। ट्रैक वाल क्या है? ट्रैक वाल क्या है? पॉइंटिंग डिवाइस है, आउटपुट डिवाइस है, सॉफ्टवेयर है या फिर नन ऑफ these है। इसमें से ट्रैक वाल आपको बतानी है क्या है। ट्रैक वाल भी एक प्रकार की पॉइंटिंग डिवाइस है, track wall input pointing device है। ये सभी इनपुट में आती हैं। ट्रैक वाल हो गया आपका, माउस हो गया आपका, जॉयस्टिक हो गया आपका, लाइट पेन हो गया आपका, ठीक है, टच स्क्रीन हो गया आपका, ये सभी इनपुट डिवाइस में ही आती हैं। और इनपुट के साथ साथ में इनको पॉइंटिंग डिवाइस भी बोला जाता है। क्यों? क्योंकि ये पॉइंट भी करती हैं। जैसे आप देख रहे हैं ना माउस का ये कर्सर, यहाँ पर ये देखो एरो दिखाई दे रहा है, तो ये पॉइंट करता है, ऐसे करके पॉइंट कर सकते हैं हम इससे, तो इसीलिए इसको बोलते हैं पॉइंटिंग डिवाइस, ठीक है। जॉयस्टिक आपने देखा होगा अधिकांश पहले बच्चे गेम खेला करते थे, तो गेम, गेम खेलने में क्या होता था, एक स्टिक सी होती थी, इसको हम ऐसे आगे पीछे दाएं बाएं करते थे, तो वो जॉयस्टिक होती है, उसको हम घुमा करके स्क्रीन पर हमारा जो पॉइंटर होता है वो हमें नजर आता है, ठीक है। तो ये पॉइंटिंग डिवाइस होती है। बाकी अगर बात करते हैं इनपुट की, तो और भी जैसे कीबोर्ड भी तो इनपुट डिवाइस है, कीबोर्ड के साथ साथ में आपका स्कैनर भी है। बट कीबोर्ड और स्कैनर इनपुट जरूर है, बट ये पॉइंटिंग थोड़ी है। लेकिन यहाँ पर कुछ ऐसी इनपुट डिवाइसेज हैं जो पॉइंटिंग डिवाइस भी होती हैं।
अगला क्वेश्चन देखिए, बाईसवां राष्ट्रीय ई गवर्नेंस सम्मेलन 2019 में कहाँ हुआ था? और ये क्वेश्चन भी एग्जाम में कई बार पूछा गया है, सो ये भी आपको पता होना चाहिए। बाईसवां राष्ट्रीय ई गवर्नेंस सम्मेलन 2019 में कहाँ हुआ था? तो आप सभी को याद रखना है मेघालय में हुआ था। ठीक है, और प्लीज आप लोग भाई शेयर करो क्लास, अगर अभी तक आप लोगों ने शेयर नहीं किया है तो एक एक बार सभी बच्चे शेयर कर दिया करो बिना कहे, और लाइक करना बिल्कुल मत भूला करो। और साथ में जो बच्चे नए हैं या फिर जिन बच्चों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप कर लेना और घंटी के भी बटन को दबा लेना ताकि हमारी जब भी नई क्लास हो उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए। ठीक है, ओ एल एक्स क्या है? ईमेल है, ई कॉमर्स है, ई गवर्नेंस है या नन ऑफ these है? ओ एल एक्स इसमें से क्या है? ओ एल एक्स एक ई कॉमर्स है, एक ई कॉमर्स वेबसाइट है, तो ऑप्शन बी है यहाँ पर ई कॉमर्स। ठीक है, एक कार कंपनी एमआरएफ से टायर खरीदती है तो ये किसका एग्जाम्पल है? कल ही हमने इसके बारे में थोड़ा सा आपको समझाया था, अगर आपने कल शाम की क्लास देखी होगी तो इसका जवाब आपको पता होगा। सेम क्वेश्चन तो नहीं बताया था बट इससे मिलता जुलता क्वेश्चन हमने एक समझाया था आपको, तो आपको आइडिया लगेगा कि इसका जवाब क्या होगा। एक कार कंपनी है जो एमआरएफ से टायर खरीदती है, तो इसका क्या उदाहरण हो सकता है? वी टू सी में आएगा ये, V to B, C to B या नन ऑफ these. देखो एक तो कार कंपनी है, दूसरा एमआरएफ की कंपनी है, और कार कंपनी एमआरएफ से टायर लेती है तो इसका मतलब यहाँ पे वी टू वी हो जाएगा, बिजनेस टू बिजनेस हो जाएगा। ओके, कैड की फुल फॉर्म क्या होती है? फुल फॉर्म आपको बतानी है। कैड का मतलब होता है कंप्यूटर एडेड डिजाइन, तो ऑप्शन नंबर यहाँ पर फर्स्ट हो जाएगा कंप्यूटर एडेड डिजाइन। कैल्क में करंट डेट इंसर्ट करने की शॉर्टकट की क्या होती है? करंट डेट आप किस शॉर्टकट की से डाल सकते हैं? तो सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन पहला, कंट्रोल के साथ में सेमीकॉलन आपको लगाना है। इससे क्या होगा, करंट डेट आपकी इंसर्ट हो जाएगी। जैसे हम यहाँ कैल्क में आ चुके हैं और हमने कंट्रोल दबाना है और सेमीकॉलन लगाना है, तो देखो आपके सामने करंट डेट आ चुकी है। थोड़ा सा यहाँ पे जूम कर देते हैं ताकि आपको दिखे। तो देखो ये करंट डेट हमारी आ चुकी है, है ना। तो क्या करना है, हमें कंट्रोल दबाना है और सेमीकॉलन हमें लगाना है, प्रेस करना है। इसी प्रकार से अगर हम शिफ्ट के साथ में सेमीकॉलन प्रेस करते हैं, यहाँ पर कंट्रोल शिफ्ट के साथ में सेमीकॉलन प्रेस करते हैं तो क्या होगा, करंट टाइम हमारा नजर आएगा। तो याद रखना है कंट्रोल के साथ में अगर आपने सेमीकॉलन प्रेस किया तो डेट आएगी, यानी कि करंट डेट आएगी, और अगर कंट्रोल और शिफ्ट को दबा करके सेमीकॉलन प्रेस करते हैं तो करंट टाइम आपका इंसर्ट होगा। ठीक है, तो दोनों इंपॉर्टेंट है, आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन देखिएगा, एम परिवहन किससे संबंधित है? स्वास्थ्य, शिक्षा, परिवहन या कोई नहीं। एम परिवहन किससे संबंधित है? ये भी काफी अच्छा प्रश्न है, काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो यहाँ पर कौन सा करेक्ट जवाब हो जाएगा? यम परिवहन किससे संबंधित है? आप सभी बच्चों को जल्दी से जवाब करना है, इसका राइट आंसर क्या होगा?
तो परिवहन से संबंधित है, ऑप्शन हमारा यहाँ पर क्या हो जाएगा? सी, एम परिवहन परिवहन से संबंधित है, आप सभी को याद रखना है। अगला क्वेश्चन देखिएगा, डीईएस का फुल फॉर्म क्या होता है? आपको बताना है डीईएस का फुल फॉर्म। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा करेक्ट जवाब? Option number B, data encryption standard हो जाएगा यहाँ पर right answer, data encryption standard. W W W का फुल फॉर्म क्या होता है? डब्ल्यू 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 का फुल फॉर्म आपको बताना है। इसका मतलब होता है world wide web, world wide web हो जाएगा। और कई बार आपको मिलेगा फोर्थ टाइम, चार बार डब्ल्यू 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 डब्ल्यू, तो क्या होगा? वर्ल्ड वाइड वेब वॉर्म, ध्यान रखना है, फिर वॉर्म आगे और जुड़ जाएगा। ईमेल में किसी संदेश को डिलीट करने पर वह कहाँ रहता है? ईमेल में किसी संदेश को डिलीट करने पर वह कहाँ रहता है? कहते हैं तो वो ट्रैश फोल्डर में चला जाता है। कहाँ? ट्रैश फोल्डर में। किसी स्लाइड को कैसे स्टॉप कर सकते हैं? कोई स्लाइड आपकी प्ले हो रही है, आप उसको स्टॉप करना चाहते हैं तो कैसे कर सकते हैं? स्पेस बार दबा करके, स्कैप बटन दबा करके, पेज डाउन या नन ऑफ these. इसमें कौन सा सही जवाब है? तो कोई भी स्लाइड आपकी प्ले हो रही है, आप उसको स्कैप बटन से क्या कर सकते हैं? स्टॉप कर सकते हैं, रोक सकते हैं। स्कैप बटन दबाना पड़ेगा। स्पेस बार और पेज डाउन से अगली स्लाइड पर पहुंचेंगे, रुकेगी नहीं, लेकिन स्कैप बटन से स्टॉप हो जाएगी। सर्च इंजन डिस्प्ले कर सकता है। सर्च इंजन क्या क्या डिस्प्ले कर सकता है? इमेजेस, वीडियोज, डॉक्यूमेंट या ऑल ऑफ these. बताओ सर्च इंजन आपका क्या क्या डिस्प्ले कर सकता है? तो ये सभी आपको इमेज भी दिखा सकता है, आप वीडियो भी ढूंढ के दिखा सकता है और डॉक्यूमेंट भी, कोई फाइल भी आपको दिखा सकता है। तो डी ऑप्शन यहाँ पे राइट है। क्वेश्चन है count A comma V comma P comma three comma eight का मान क्या होगा? आप सभी बच्चों को बताना है। जिन बच्चों ने प्रीवियस क्लास देखे हैं, जो हमने फार्मूला के क्लास कराए हैं लिब्रे ऑफिस नाम के प्लेलिस्ट में जो दिए गए हैं, तो आपको पता होगा, क्योंकि वहां पर हमने count, sum, max, min, average, ये सारे फार्मूले वहां पर हमने सिखा रखे हैं आपको, सीलिंग, फ्लोर, सब कुछ बताया है। तो यहाँ पर बताइए काउंट क्या होता है? काउंट होता है, काउंटा भी बताया है हमने आपको, है ना। तो इसका अभी आंसर दो होगा। क्यों? क्योंकि देखो यहाँ पर काउंट कर रहा है और हमने आपको बताया था कि जो काउंट फार्मूला होता है ये केवल और केवल नंबर्स को ही काउंट करता है। नंबर्स यहाँ पर देखेंगे एक थ्री लिखा गया है और एक एट लिखा गया है, दो नंबर ही लिखे गए हैं, बाकी यहाँ पे अल्फाबेट है ए बी और पी है। तो ए बी पी कोई काउंट नहीं करेगा। काउंट फार्मूला केवल और केवल संख्याओं को गिनने का काम करता है। और ये भी क्वेश्चन आता है कि काउंट फार्मूला केवल संख्याएं गिनता है, तो इसका जवाब होता है यस। ठीक है, अब इसको हम आपको एक बार समझा देते हैं विद प्रैक्टिकल। तो हमें यहाँ लगाना है count A B P three eight, ठीक है। जैसे यहाँ पे मैंने लिखा equal count A comma V comma P, अब कमा थ्री कमा एट अगर हम यहाँ लिखते हैं, ब्रैकेट को क्लोज करते हैं, तो इसका जवाब क्या होगा, आप देख सकते हैं इसका आंसर हमारा दो आ गया। क्यों? क्योंकि यहाँ पर थ्री और दो ही तो नंबर मिले, बाकी ए बी पी तो ये काउंट ही नहीं करेगा। बट अगर यहाँ पर हम काउंटा कर देते हैं, काउंटा करने से क्या हो जाएगा, जैसे ही हम यहाँ पर काउंटा करेंगे हमारा आंसर फाइव आ जाएगा, क्योंकि अब इसके अंदर जो भी कैरेक्टर लिखे गए हैं सभी को काउंट कर लेगा। तो काउंटर सभी को काउंट करता है जो भी रेंज आपने दी है, लेकिन काउंट केवल नंबर्स को गिनेगा। तो यहाँ पर हमारा जो राइट आंसर होगा अभी टू है, बट कभी भी काउंट अगर आपसे पूछें तो सभी को काउंट कर लेना, वन टू थ्री फोर फाइव, फिर फाइव बता देगा, ठीक है। स्टार डबल लाइन हैश का इस्तेमाल ऑफलाइन भी किया जा सकता है। स्टार डबल लाइन हैश का इस्तेमाल ऑफलाइन भी किया जा सकता है। ट्रू फाइल्स में आपको आंसर करना है। तो ऑनलाइन के लिए एक्चुअल में बनाया ही गया है। ऐसे फीचर फोन, ऐसे छोटे वाले फोन जहां पर डेटा नहीं चल सकता है, जो स्मार्टफोन नहीं है, उन्हीं के लिए तो स्टार डबल लाइन हैश बनाया गया है, ठीक है। तो ऑप्शन यहाँ पे पहला करेक्ट हो जाएगा। फेसबुक मार्केट प्लेस क्या है? डिजिटल मार्केट प्लेस है, मैसेंजर, बॉथ या none of these. Facebook market place का भी ऑप्शन आपको दिखता है आपके फेसबुक अकाउंट में जब आप लॉगिन करते हैं, तो ये क्या है? एक डिजिटल मार्केट प्लेस है। ऑप्शन हमारा पहला करेक्ट है। लिब्रे ऑफिस एक फ्री ओपन सोर्स सॉफ्टवेयर है। लिब्रे ऑफिस एक फ्री ओपन सोर्स सॉफ्टवेयर है। इसका जवाब आपको करना है, क्या होगा? बिल्कुल सही है, लिब्रे ऑफिस एक फ्री ओपन सोर्स सॉफ्टवेयर है। किसी फाइल को इंटरनेट पर सेव करना क्या कहलाता है? किसी भी फाइल को अगर आप इंटरनेट पर सेव करते हैं, सुरक्षित करते हैं, तो क्या बोलते हैं इसको? इसको बोलेंगे अपलोडिंग। कोई फाइल इंटरनेट पर अगर हम सेव करते हैं तो इसको हम अपलोडिंग का नाम देते हैं, और अगर कोई भी फाइल को हम इंटरनेट से डाउनलोड करते हैं तो इसी को हम डाउनलोडिंग कहते हैं। ओटीपी का पूरा नाम क्या होता है? ओटीपी फुल फॉर्म क्या होता है? ओटीपी का मतलब था वन टाइम पासवर्ड, तो यहां पर हो जाएगा one time password, option number first. Equal two fifty six slash M I N min, अब bracket two comma five comma six का मान कितना होगा ये बताओ। इस फॉर्मूले का आंसर कितना होगा आपको जल्दी से बताना है सभी बच्चों को।
ठीक है, आंसर दो 29 का क्या होगा। ये सारे फार्मूले हमने सिखा दिए हैं आपको, थोड़ा सा अपना लॉजिक लगाना है। कभी कभी डबल फार्मूले एक में होते हैं, तो बस उसमें करना क्या है, थोड़ा सा आपको सोचना है और आंसर कर देना है। देखो यहाँ पे क्या होगा, मैं समझाता हूँ। ये पहले हल करो आप लोग, इतना हल करो। मिन यानी कि minimum two comma five comma six में मिनिमम क्या होगा, तो आपको पता है यहाँ पर सबसे कम छोटा क्या है, दो है, तो इसका तो जवाब आ गया दो। यहाँ तो मिनिमम वैल्यू निकाल ली मैंने, अब मिनिमम वैल्यू आपको पता लग गई दो है। अब भाई देखो इक्वल टू फिफ्टी सिक्स, इसके बाद में आपको यहाँ से दो से डिवाइड करना है। जब दो से डिवाइड करोगे दो सौ छप्पन को, तो आंसर कितना होगा, वन ट्वेंटी एट, एक सौ अट्ठाईस। ठीक है, आप इसी को चाहो तो आप यहाँ समझ सकते हो, जैसे मैंने यहाँ पे लगाया इक्वल, जैसे यहाँ पे मैं लगाता हूँ एक बार इक्वल, ठीक है, उसके बाद मैंने क्या लिखा है 256 स्लैश मिन। अब यहाँ ब्रैकेट लगाते हैं और यहाँ पर हमारा है, मान लिया मैंने क्या लिखता है, यहाँ पे क्या दिया था टू फाइव कामा सिक्स, तो हमें two comma five comma six लिखना है। ठीक है, देखो यहाँ पर मैंने सिक्स लिखना है, इसके बाद में क्या करना है, एंटर प्रेस करना है। अभी देखो यहाँ पर इक्वल दो सौ छप्पन slash min two comma five comma six, अब एंटर प्रेस करने पर क्या होगा, वन ट्वेंटी एट आएगा। क्यों? क्योंकि देखो यहाँ पर ये पहले इसको सॉल्व करेगा, मिनिमम वैल्यू निकाल के देगा, तो मिनिमम वैल्यू कितनी थी यहाँ पे, दो थी। अब दो से फिर ये भाग करेगा दो सौ छप्पन को, तो आंसर हमारा क्या होगा, वन ट्वेंटी एट हो जाएगा। इस प्रकार से यहाँ पर सही जवाब है वन ट्वेंटी एट। कंट्रोल वाई का उपयोग कब करते हैं, कंट्रोल वाई का इस्तेमाल कब करते हैं बताओ? रेडो करने के लिए कंट्रोल वाई का इस्तेमाल करते हैं, अंडो करने के लिए कंट्रोल जेड का इस्तेमाल करते हैं, तो रेडो करने के लिए करते हैं कंट्रोल वाई का। संपूर्ण वर्कशीट को एक बार में ही सेलेक्ट करना है तो आपको क्या करना पड़ेगा, पूरी वर्कशीट को आप एक बार में ही सेलेक्ट करना चाहते हैं। वर्कशीट क्या होती है, देखो ये लिब्रे ऑफिस कैल्क का आपका ओपन है और यहाँ पर ये आपकी एक वर्कशीट है जहाँ पर आप वर्क करते हैं, काम करते हैं, है ना। यहाँ प्लस वाले सिंबल से आप और वर्कशीट नई ऐड कर सकते हैं, ऐसे और ऐड कर सकते हैं। तो ये पूरी एक वर्कशीट है और सभी वर्कशीट को मिला करके क्या बनता है, एक वर्क बुक बनता है। और एक वर्कशीट में रोज एंड कॉलम का कॉम्बिनेशन होता है, तो यहाँ पर कॉलम होते हैं और रोज होते हैं, और इनका जो कॉम्बिनेशन होता है इस एरिया को क्या बोलते हैं, सेल बोलते हैं। और इसी सेल में हम कुछ ना कुछ लिखते हैं, कुछ काम करते हैं। तो अभी पूछा हमसे क्या है, पूछा यह है कि संपूर्ण वर्कशीट को एक बार में सिलेक्ट करना है, तो क्या करोगे, क्या इसको कर सकते हैं? तो बिल्कुल आंसर होगा हाँ कर सकते हैं। अब एक सवाल होगा कि कैसे कर सकते हैं, तो ये चीज हम आपको यहाँ पर बता देते हैं। एक तो आप कंट्रोल ए दबा सकते हैं, ऑल वर्कशीट हमारी सेलेक्ट, पूरी वर्कशीट आपके सेलेक्ट हो गई है। क्या दबाने से, कंट्रोल ए दबाने से।
दूसरा कंट्रोल शिफ्ट के साथ स्पेस बार दबाने से भी पूरी वर्कशीट आपकी सेलेक्ट हो जाती है। दोनों शॉर्टकट की हैं, कंट्रोल शिफ्ट और स्पेस बार भी आप दबा सकते हैं। एक और सवाल आता है कि पूरा कॉलम को सिलेक्ट करना हो तो क्या करेंगे, यानी कि कॉलम ऊपर से नीचे तक, पूरा कॉलम नीचे तक आपको सेलेक्ट करना है एक ही बार में, तो क्या करना पड़ेगा, तो हमें कंट्रोल के साथ में स्पेस बार दबा लेना होगा, पूरा कॉलम सेलेक्ट हो गया है। ठीक है, कंट्रोल स्पेस बार। यही पूरा रो सेलेक्ट करना हो शिफ्ट स्पेस बार दबा लेना है। याद रखना है आप सभी को, पूरा कॉलम कंट्रोल स्पेस बार, पूरा रो शिफ्ट स्पेस बार, और अगर पूरा वर्कशीट तो कंट्रोल शिफ्ट और स्पेस बार आप दबा सकते हैं। बाकी कंट्रोल ए भी दबा सकते हैं। I M E I का फुल फॉर्म क्या होता है बताइएगा। I M E I का फुल फॉर्म, तो इसका मतलब होता है international mobile equipment identity. Option पहला करेक्ट हो जाएगा। Online course provider, game, word processor, none of these. आपको क्या बताना है, यूडेमी क्या है, जल्दी से जवाब करिएगा। तो यूडेमी एक वेबसाइट है जो ऑनलाइन कोर्स प्रोवाइड करती है। ऑप्शन हमारा पहला करेक्ट हो जाएगा, ऑनलाइन कोर्स प्रोवाइडर। और आज की क्लास बस यहीं तक थी। जिनका भी आज एग्जाम है आप सभी को हमारी तरफ से best of luck, all the best. आपको जो भी क्वेश्चन आपके एग्जाम में याद रहे आप हमें जरूर भेजें। प्रश्न आप हमें व्हाट्सअप कर सकते हैं nine four five double two double nine four three six पर। इसके अलावा आप हमें मेल कर सकते हैं info dot triple C wifi study at Gmail dot com पर। बाकी आप चाहें तो हमें इंस्टाग्राम और फेसबुक पर भी अपने प्रश्न भेज सकते हैं, या फिर नीचे वीडियो के कमेंट बॉक्स में भी अपने प्रश्न बता सकते हैं। और जिन बच्चों का एग्जाम अगस्त में है तो आपको बता दें आपके सात अगस्त से एग्जाम स्टार्ट हो जाएंगे। ठीक है, सात अगस्त से एग्जाम स्टार्ट है। ऐसे में आपको अच्छे से तैयारी कर देनी है और जल्द ही आप लोगों के लिए भी नया बैच स्टार्ट करेंगे। तब तक अभी तक मैंने जो क्लास प्रीवियस में करा दी है उनको अच्छे से रिवाइज कर लेना है। ठीक है, और चैप्टर वाइज जो हमने आपको एक टेस्ट सीरीज दी है उसको आपको कंप्लीट कर लेना है। बाकी जिन बच्चों को हमारा ई बुक चाहिए तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है जहां से आप लोग ले सकते हैं। अगर आप, इसके अलावा भी आपका कोई सवाल है, कुछ पूछना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं या फिर हमें व्हाट्सअप कर सकते हैं। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलेंगे नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए बाय बाय।